हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि pregnancy ke pehle mahine mein हमें ऐसा क्या खाना चाहिए जिससे हम और हमारा बेबी हेल्दी रहे, क्योंकि pregnancy के दौरान पोषण और आहार बच्चे के हेल्दी डेवलपमेंट और विकास में इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं को गर्भधारण करने से लगभग तीन महीने पहले ही फॉलेट के साथ विटामिन लेना स्टार्ट कर देना चाहिए। गर्भावस्था के पहले महीने का आहार बढ़ते हुए भ्रूण के हेल्थ में भी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। तो फ्रेंड्स, जब तक आपको pregnancy टेस्ट से अपनी pregnancy के बारे में पता चलता है तब तक आप पहले ही लगभग ढाई हफ्ते की प्रेग्नेंट हो चुकी होती हैं। इसलिए अगर आप कंसीव करने की इच्छा रखती हैं तो आपको हेल्दी भोजन से पहले खाना स्टार्ट कर देना चाहिए। Pregnancy ke pehle mahine mein ही आपको अपनी डाइट में बहुत सारे फल और सब्जियां शामिल करने चाहिए। सबसे पहले डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि calcium, vitamin D, protein, healthy fat और फॉलिक एसिड से भरपूर होने चाहिए। इसलिए पहले महीने में pregnancy के दौरान अपने आहार में दही, दूध, पनीर ये सब जरूर शामिल कर लें। इसके अलावा बच्चे की नर्वस सिस्टम के विकास के लिए फॉलिक एसिड जरूरी होता है, जो बाद में विकसित होकर बच्चे के दिमाग और रीढ़ की हड्डी में बदल जाता है। अगर आप फॉलिक एसिड की खुराक ले रही हैं तब भी अपनी डाइट में फॉलेट से भरपूर भोजन को शामिल करना चाहिए, जैसे कि हरी पत्तेदार सब्जियां, पालक, खट्टे फल, फलियां, मटर, मसूर, ब्रसेल्स स्प्राउट और भिंडी। इसके अलावा साबुत अनाज में carbohydrate, fibre rich food, vitamin B complex और खनिज जैसे आयरन, मैग्नीशियम और सेलेनियम पाए जाते हैं। ये आपके बच्चे की हेल्थ, विकास और ग्रोथ के लिए कंपलसरी है। साबुत अनाज के उदाहरण जौ, ब्राउन चावल, साबुत गेहूं की रोटी, पास्ता, बाजरा, ओट्स। इसके अलावा अंडे में protein, vitamin A, B, B six, D और फास्फोरस, सेलेनियम, कैल्शियम, जिंक बहुत सारे भरपूर मात्रा में पदार्थ पाए जाते हैं। चिकन का मांस भी प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स होता है। Pregnancy ke pehle mahine mein अंडे और चिकन का मांस खाने से होने वाले बेबी का विकास होता है। इसके अलावा खरबूजा, एवोकेडो, अनार, केला, अमरूद, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो होने वाले बेबी के विकास के लिए ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा भरपूर मात्रा में रंग बिरंगी सब्जियां खाने से आपको बहुत सारे अलग-अलग पोषक तत्व मिलेंगे जो आपके बढ़ते बच्चे के लिए आवश्यक हैं। उदाहरण के लिए ब्रोकली, पालक, गाजर, कद्दू, शकरकंद, टमाटर, बैगन, गोभी, ये सब। इसके अलावा बीज और मेवे हेल्थी फैट, विटामिन, प्रोटीन, खनिज और फाइबर से भरपूर होते हैं। हेल्दी बच्चे के लिए आप pregnancy ke pehle mahine के दौरान इसका नियमित रूप से सेवन करें। इसके अलावा मछली कम फैट और हाई क्वालिटी वाले प्रोटीन के सोर्स का सबसे अच्छा उदाहरण है। मछली के सेवन से omega three fatty acid, vitamin B two और potassium, calcium, zinc, iodine, magnesium, phosphorus जैसे जरूरी मिनरल्स आपको मिलते हैं।
इसके अलावा pregnancy का पहला महीना एक ऐसा टाइम होता है जब आपके शरीर में कई प्रकार के बदलाव होना स्टार्ट हो जाते हैं। हार्मोन संबंधी बदलाव के कारण मूड का बार-बार बदलना, थकान और मॉर्निंग सिकनेस या उल्टी आने जैसी अन्य बीमारियां हो सकती हैं। इन सभी लक्षणों को कम करने के लिए हेल्दी भोजन खाना, नियमित अंतराल पर थोड़ा-थोड़ा भोजन करना, उचित मात्रा में पानी पीते रहना, हल्की एक्सरसाइज करना और स्ट्रेस फ्री रहना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।